हे नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत करता हूँ आप सभी का हमारा और आपके चैनल पे At Mix में। आशा करता हूँ आप और आपके पेट्स हेल्दी होंगे। दोस्तों आज हम बात करने वाले most popular dog breed Cane Corso के बारे में और जानेंगे इनके बारे में कुछ अमेजिंग फैक्ट। तो दोस्तों ऐसी वीडियो के लिए अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और बेल नोटिफिकेशन जरूर से ऑन कीजिएगा ताकि जब भी हम नई वीडियो डालें उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलता रहे। और दोस्तों आपके Dog के हेल्थ के लिए हमारी प्लेलिस्ट आप ज़रूर चेक कीजिएगा, बहुत सारी वीडियो आपके लिए यूज़फुल होंगी। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं।
दोस्तों Cane Corso की बात करें तो ये काफ़ी बड़े, स्ट्रॉन्ग और मस्कुलर Dog ब्रीड होते हैं। और दोस्तों Cane Corso का ओरिजिन इटली से है। Cane Corso इनके नाम के साथ Corso वर्ड एक लैटिन शब्द लिया गया है जिसका नाम है Corso और इसका मीनिंग होता है प्रोटेक्टर। Cane Corso को बहुत सारे नामों से जाना जाता है जैसे कि Italian Mastiff, Corso Italian, Italian Corso, ऐसे बहुत सारे नामों से इन Dog को बुलाया जाता है। दोस्तों एक समय ऐसा आ गया था कि Cane Corso की जो ब्रीड थी ख़त्म होने की कगार पर आ गई थी। नाइनटीन सेवेंटी के बाद इनकी जो ब्रीड है वो धीरे धीरे बढ़ने लग गई। मगर हैरान की बात यह है कि दुनिया के सबसे बड़े kennel club A K C America kennel club, इन्होंने दो हज़ार दस में इन Dog को as a dog breed register किया गया था, जो कि एक हैरान करने वाली बात है। और दोस्तों Cane Corso एक मैस्टिफ टाइप Dog है और दोस्तों ये आपको कभी कभार ही देखने को मिल जाएंगे। इंडिया में बहुत कम लोग हैं जिनके पास ये Cane Corso dog breed है। और दोस्तों Cane Corso बल्कि स्ट्रॉन्ग और लार्ज साइज के Dog ब्रीड होते हैं और जिनमें फीमेल की एवरेज हाइट दोस्तों तेईस से छब्बीस इंच होती है और मेल की एवरेज हाइट पच्चीस से अट्ठाईस इंच तक होती है। अगर दोस्तों आप इन Dog को एडॉप्ट करने की सोच रहे हो तो ये फर्स्ट टाइम Dog ओनर के लिए नहीं है। अगर आप सेकेंड टाइम Dog ओनर है तो आपके लिए बेस्ट रहेगा, क्योंकि इन Dog ब्रीड को एक्सपीरियंस वाले Dog ओनर की ज़रूरत होती है। और दोस्तों Cane Corso ऐसा वैसा Dog नहीं है कि आप शौक के लिए लाए, दो तीन दिन घर पे रखे फिर उसको बाहर घुमाने नहीं ले जाए या फिर उसकी ध्यान नहीं रखे, नहीं तो ये किसी इंसान के ऊपर या किसी और भी एनिमल्स के ऊपर हमला कर सकता है। इनको सख्त की जो है सोशलाइज की ज़रूरत होती है, ट्रेनिंग की सख्त ज़रूरत होती है। अगर आप ट्रेनिंग नहीं दे सकते तो किसी और से ट्रेनिंग आप ज़रूर दिलाएँ। और दोस्तों इसके लिए एक्सपीरियंस ओनर की सख्त ज़रूरत होती है। दोस्तों Cane Corso को एक अच्छे खाने की सख्त ज़रूरत होती है और दोस्तों टाइम टू टाइम वॉक पे ले जाना, इनको टाइम टू टाइम ट्रेनिंग देना, सोशलाइज करना, अगर आप ये सब कर सके तो ये तो काफ़ी अच्छे Dog ब्रीड आपके लिए रहेंगे। अगर आप इन Dog को एडॉप्ट करने की सोच रहे हो तो पहले से इन Dog को जो है सोशलाइज ज़रूर कीजिएगा और ट्रेनिंग ज़रूर दीजिएगा ताकि आपके लिए आगे जाके अच्छे Dog ब्रीड बने। तो Cane Corso का मुँह काफ़ी बड़ा होता है और इनका वज़न कभी कभी सौ पाउंड से भी ज़्यादा हो जाता है। और दोस्तों इनका एनर्जी लेवल काफ़ी हाई होता है और काफ़ी एक्टिव Dog है ये। इन Dog की शेडिंग सीजनेबल है और इनका जो कोट है उनको ग्रूमिंग की सख्त ज़रूरत होती है। आप तीन या चार दिन में इनकी ग्रूमिंग या ब्रशिंग कर सकते हैं।
Cane Corso एक लार्ज साइज़ का Dog है और इन्हें आप अपार्टमेंट में नहीं रख सकते। अगर आपको इनको रखना है तो आपके पास बड़ा घर होना चाहिए। अगर आपके पास बैकयार्ड है तो काफ़ी अच्छा रहेगा। Cane Corso काफ़ी इंटेलिजेंट Dog होते हैं और इन्हें नई नई चीज़ें सीखना काफ़ी अच्छा लगता है, बट इन्हें ट्रेन होने में थोड़ा सा वक्त लग सकता है। और दोस्तों अगर आपके घर में बच्चे हैं तो उन्हें एक बात ज़रूर सिखाएं कि इन Dog के ईयर, टेल या फिर कोई और बॉडी पार्ट के साथ जो है खींचातानी ना करें। और दोस्तों जब भी ये खाना खाते हैं तो उस समय इन्हें डिस्टर्ब या इन्हें हैरान नहीं करना चाहिए। Cane Corso काफ़ी हेल्दी ब्रीड होती है। अगर आप इन्हें अच्छे से ध्यान रखते हैं, अच्छे इनका देखभाल करते हैं तो इनकी एवरेज लाइफ स्पेन टेन से फोर्टीन ईयर तक होती है। Cane Corso आपको बहुत सारे कलर में मिलेगा, जैसे कि black fawn, black and brindle, grey, ऐसे बहुत सारे कलर में आपको देखने को मिलेगा। अगर आप इन Dog को एडॉप्ट करने की सोच रहे हो तो कोई अच्छे ब्रीडर से ही आप ज़रूर लीजिएगा ताकि आपको अच्छे क्वालिटी का Dog ब्रीड मिले। तो दोस्तों आशा करता हूँ आप सबको video अच्छी लगी तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल नोटिफिकेशन ज़रूर से ऑन कीजिएगा ताकि जब भी हम नई वीडियो डालें उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलता रहे। और दोस्तों अगर आपको कुछ प्रॉब्लम आ रही तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं या फिर मुझे इंस्टा पे मैसेज कर सकते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Thank you for watching.